पहले आइए आपको क्या खबर है सेगमेंट भी बताते हैं और साथ ही बिग बोल्ड ब्रोकरेज भी, जो कि हमारा खास सेगमेंट है। दोनों सेगमेंट का रुख करते हैं, शुरुआत बिग बोल्ड ब्रोकरेजेस के साथ। आशीषा है हमारे साथ big bold brokerage Titagarh wagon पर आ जाइए। आशीषा बताइए।
जी हाँ, रेलवे और रेलवे एंसिलरी स्टॉक्स पिछले कई महीनों से फोकस में है। आज Antique की रिपोर्ट आई है Titagarh Wagons पर, जिसका अब नाम बदलकर टीटागढ़ रेल सिस्टम्स हो गया है। Antique ने इनिशिएट करी है कवरेज, खरीदारी की राय रखी है और Target Price दिया है six hundred ninety four rupees प्रति शेयर का। उनका मानना है कि कंपनी के ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। कंपनी के पास जो मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है वो पियर्स बना नहीं पाएंगे और एक कॉम्पिटिटिव एडवांटेज है जो कंपनी एंजॉय कर रही है। ग्रोथ प्रॉस्पेक्ट्स की बात करें तो Antique का मानना है कि टेन थाउजेंड करोड़ का रेवेन्यू कंपनी अचीव कर सकती है अगले पाँच साल में, जिसका मतलब ये होता है कि अर्निंग सी ए जी आर करीब करीब तिरेपन परसेंट पे आएगा over F Y twenty three से छब्बीस पीरियड में और रिटर्न ऑन एसेट्स भी पच्चीस परसेंट से ज़्यादा हम देख सकते हैं। उनका मानना है कि स्टॉक अभी एक्सपेंसिव नहीं है और फ्यूचर पोटेंशियल है वो स्टॉक में अभी तक इनकॉर्पोरेट नहीं हुआ, जिसी के चलते उन्होंने खरीदारी की राय दी है और Target Price दिया है सिक्स नाइन्टी फोर रुपीज़ प्रति शेयर का।
चलिए टीटागढ़ वैगन पर Antique की राय, इस पर बात करेंगे, लेकिन आ, क्या खबर है सेगमेंट का भी रुख कर लेते हैं। Time Technoplast को लेकर आज एक अहम खास खबर है जो कि शरद हमें बता रहे हैं। बताइए शरद।
जी बिल्कुल, सबसे पहले जो है Time Technoplast फोकस में रहने वाला और यहाँ पे सोर्सेज हमें कह रहे हैं कि कंपनी जो है बायर्स के साथ बातचीत कर रही है, जहाँ पे अपनी फॉरेन की एसेट से उसको बिकवाली करे और दूसरे साइड जो उनकी डेट लेवल से उसको कम करे। अब देखा जाए तो आगे जाते जो रीस्ट्रक्चरिंग होने वाली है वहाँ पे कंपनी अपनी मेजॉरिटी स्टेक बेच सकती है उनकी जो जे वी है फॉरेन एसेट्स के साथ। अब जो इसका इम्पैक्ट क्या होगा ये इंपॉर्टेंट है। इसका इम्पैक्ट ये होगा कि इंटरेस्ट कॉस्ट कम हो जाएंगे और जो इंडियन बिजनेस है उसको जो है एक टाइप से री रेटिंग मिलेगी और वैल्यूएशंस में उनके इंप्रूव पड़ेगा। ऑफकोर्स जो है डेट प्रोसीड्स को तो कम करने के लिए है ही, लेकिन कंपनी कैपेक्स भी करने वाली है अपने कॉम्पोजिट सिलेंडर सेगमेंट में। मैनेजमेंट ने जो है et now swades को जो है ईमेल में रिस्पांस दिया। उन्होंने कहा कि ये जो रिस्ट्रक्चरिंग प्लान्स की डिस्कशन है चौथे तिमाही से ऑलरेडी देखने मिल रही थी। इंपॉर्टेंट बात यह है कि प्रमोटर्स ने आठ लाख शेयर्स की एक्विजिशन जो है दो हज़ार तेईस में ऑलरेडी कर दी है और कंपनी में जो प्रमोटर स्टेक है वो अब जो है प्लेज से एकदम मुक्त हो चुकी है, तो एक पॉजिटिव डेवलपमेंट देखने मिल रहा है। लेकिन अब बात कर लेते हैं फॉरेन बिजनेस की। इसकी जो वैल्यूएशन है लगभग चार सौ से छह सौ करोड़ की आ रही है और इम्पॉर्टेंट बात यह है कि लगभग तीस परसेंट जो टोटल रेवेन्यू आती है कंपनी की वो आपके ओवरसीज़ बिजनेस से देखने मिल रही है। तो एक साइड ओवरसीज़ बिजनेस का जो है वैल्यूएशन मैंने बताया और जो डेट लेवल से कंपनी का वो almost two hundred forty six crore rupees है।
आगे जाते हुए कंपनी का टारगेट है कि एफ वाई ट्वेंटी फाइव तक पाँच हज़ार करोड़ का रेवेन्यू आएगा एंड ऑफकोर्स जो मार्जिन है वहाँ पे प्रोडक्ट मिक्स के इंप्रूवमेंट के कारण जो है पंद्रह परसेंट के ऊपर का जो है एक्सपेक्टेशन रखा है एफ वाई ट्वेंटी फाइव के लिए।
ऑल राइट, ठीक है, काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट खबरें आपने बताई Time Technoplast को लेकर। तो चलिए एक चार्ट चेक भी ले लेते हैं, जो ट्रेडर्स इसमें एंटर करना चाह रहे हैं वो लेवल्स क्या वॉच करें। प्रशांत हैं हमारे साथ, तो अगर एक बार प्रशांत से चेक, कुछ से पूछते हैं, इनफैक्ट कुछ बताएं। तीतागढ़ वैगन Time Technoplast में आप ट्रेड लेंगे कुछ?
सो अगेन इसका भी मोमेंटम uh, काफी अच्छा है। अगर मैं you know trading के लिहाज से लेना चाहूँ तो यहाँ पे एक जो फ्रेश एंट्री है इन लेवल्स पे भी ले सकते हैं। जो इसका स्टॉप लॉस है ये करीब एक सौ you know बारह के जो लेवल्स हैं इसके आसपास रहेगा। एक सौ इक्कीस और एक सौ छब्बीस के जो दो लेवल्स हैं इनके लिए मैं इसमें प्ले करूंगा। बट ध्यान रहे क्वांटिटी थोड़ी लाइट रखें क्योंकि ऑलरेडी स्टॉक में अच्छा खासा रनअप आ चुका है। मोमेंटम uh, अच्छा है तो उसके चलते you know market setup और मोमेंटम को देखते हुए स्टॉक ऊपर जा सकता है, बट क्वांटिटी थोड़ी सी लाइट रखें।
Titagarh wagon हमारा बिग बोल्ड ब्रोकरेज स्टॉक रहा, Antique की पॉजिटिव रिपोर्ट है, सिक्स नाइंटी फोर के टारगेट्स टीटागढ़ वेगन पर, आपकी राय क्या होगी शिवांगी? Titagarh wagon.
जी बिल्कुल, इस स्टॉक की अगर हम बात करें तो हमने देखा है कि यहाँ पे जो है काफी मोमेंटम और बज़ हो रखा है और अगर हम इसका चार्ट स्ट्रक्चर देखें तो अच्छी तरह से इसने होल्ड किया है अपने बेस को। हर एक छोटे डिक्लाइंस पे हम देख रहे हैं कि सपोर्ट बेस्ड बाइंग भी देखने को मिल रही है। तो यहाँ पे बिल्कुल पॉजिटिव आउटलुक रहेगा। अपसाइड जो है साढ़े चार सौ तक का हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, चार सौ बीस के एक स्टॉप लॉस को बनाते हुए।